Gurudev Suresh Shrimali ji से मिलने के लिए संपर्क करें। तेरह व चौदह अप्रैल काठमांडू नेपाल। संपर्क करें nine seven seven nine eight zero one zero three two eight six two. सत्रह व सत्ताईस अप्रैल, ग्यारह व छब्बीस मई मुंबई। संपर्क करें nine three two two three seven seven six six zero, nine three two four two seven two four four six. अठारह अप्रैल अहमदाबाद। संपर्क करें nine three one four seven two eight one six five, nine eight two nine zero two six six two five. बीस अप्रैल, चार, चौबीस व पच्चीस मई दिल्ली। संपर्क करें zero one one four zero zero four three zero zero four. बारह मई नागपुर। संपर्क करें nine three seven one zero seven three four eight seven, seven seven two two zero seven six nine five three. सत्ताईस मई नासिक। संपर्क करें nine three seven zero five nine zero five three six, nine three seven two one six five nine four nine. इक्कीस अप्रैल पटना, बाईस अप्रैल देहरादून, अट्ठाईस अप्रैल हैदराबाद, उनतीस अप्रैल बंगलुरु, पाँच मई लखनऊ, छह मई आगरा, सात मई भोपाल, तेरह मई पूना, उन्नीस मई सूरत, बीस मई बड़ौदा। संपर्क करें nine three one four seven two eight one six five, nine eight two nine zero two six six two five.
मेरे प्रिय शिष्यों, साधकों और आज के हमारे सभी प्रबुद्ध नवीन दर्शकों, स्वागत है आप सभी का Shani Jayanti के इस विशेष कार्यक्रम में। शनि किसी को ना मारे ना हत्यारा shani dev, आपे ही मर जाए कर कर खोटे काम। कुकर्मों से दुखी पावसी कर कर खोटे काम। जब भी शनि की साढ़े साती या ढैया या दशा प्रारंभ होती है या कुंडली में shani dev का कोई भी प्रकोप प्रारंभ हो जाता है तो ऐसे इंसान को भयभीत होने से कोई नहीं रोक सकता है। हर इंसान का इनके भयभीत हो जाए और वो कहीं शनि के कारण उसे मृत्यु तुल्य कष्ट भी ना भोगने पड़े, उसके अचानक मृत्यु या उसका अकाल मृत्यु ना हो जाए, यह हर एक को डर रहता है। शनि कुंडली में आयु कारक है। किसी भी सदाचारी सन्मार्गी इंसान को मृत्यु नहीं देते हैं समय से पहले, और ना ही shani dev हत्यारे हैं। मनुष्य अपने अशुभ कर्मों से ही दुख भोगता है।
शनि की साढ़े साती और ढैया से प्राय लोग भयभीत रहते हैं। साढ़े साती तकरीबन साढ़े सात वर्ष में और ढैया ढाई साल में पूरी होती है। दीर्घायु लोगों के जीवन में शनि की साढ़े साती कुल तीन बार आती है, क्योंकि शनि तीस वर्षों के बाद ही एक राशि में आता है। लेकिन यह आवश्यक नहीं है कि शनि की साढ़े साती अथवा ढैया आपको कष्ट ही दे। मैंने ऐसे लोगों को भी देखा है या ऐसे लोगों को ज्यादा देखा है जिन्होंने शनि की साढ़े साती में इतनी उन्नति की है कि उनके घर वालों को भी उनसे मिलने के लिए अपॉइंटमेंट लेना पड़ता है। जितनी आपने पूरे जीवन में नहीं सोचा होगा उससे ज़्यादा तरक्की वो शनि की ढैया या साढ़े साती में कर लेते हैं। शनि की साढ़े साती अथवा ढैया का पूर्ण फल आपकी जन्मपत्री में शनि और चंद्रमा की पोजीशन और उसके लग्न के आधार पर तय होता है। वर्तमान में वृषभ और कन्या राशि को शनि के ढैया, वृश्चिक, धनु और मकर राशि वालों को शनि की साढ़े साती लग चल रही है, जो कि चौबीस जनवरी दो हज़ार बीस तक शनि की रहेगा ये प्रकोप, उसके बाद शनि चेंज हो गई। अब मैं आपको शनि की ढैया, साढ़े साती और वक्र दृष्टि के लिए एक उपाय बताना चाहता हूं जिससे हमें Shani Jayanti को हर किसी इंसान को करना चाहिए। इस कार्यक्रम को आप फॉरवर्ड करिए, लोगों के साथ शेयर करिए, ताकि लोग, हर इंसान इस शनि की जयंती पर लाभ उठा सके। Shani Jayanti के दिन आप सवा किलो काले चने, एक कोयला, एक कील, सवा मीटर काला कपड़ा ले लें और उससे एक दिन पहले शाम को काले चने भिगोएं और फिर अगले दिन सूर्य अस्त से पहले काले कपड़े में चने, कील और कोयला तीनों एक साथ एक कपड़े में बांधकर, वो भी काला कपड़ा हो तो अपने ऊपर से ग्यारह बार वैसे ही उबार कर, आपको वैसे तो जल में प्रवाहित करना चाहिए, लेकिन मैं आमतौर पर यह देखता हूं कि मैं तो एनवायरनमेंट फ्रेंडली हूं, तो आप जमीन में गड्ढा खोदकर उस गड्ढे में थोड़ा सा पानी डाल दीजिए। इस बात का विशेष ख्याल रखें कि shani dev आपके शत्रु नहीं हैं, इसीलिए कभी भी मन में उनके प्रति डर और घृणा मत रखिए, बल्कि पूर्ण भक्ति भाव से उनकी पूजा अर्चना व साधना संपन्न करें, जिससे आपका व्यक्तित्व बलशाली, साहसी, निडर हो जाएगा और आपको उन्नति के मार्ग पर जाने से कोई नहीं रोक पाएगा। अब मैं आपको आज के दिन संपन्न करने वाली विशेष शनि साधना भी बताने जा रहा हूं, जिसे करने से आप पर shani dev की विशेष कृपा दृष्टि बनकर जीवन में आ रही शनि संबंधित कष्टों से मुक्ति मिलेगी। इसके लिए आप Shani Amavasya के दिन उससे एक रात्रि पहले यानी चौदह मई को एक मिट्टी का घड़ा लें और उसे आधा तेल से भरकर उसमें शनि छल्ला और काले घोड़े की नाल डाल दीजिए। फिर Shani Amavasya के दिन आपको सूर्य उदय से पहले या सूर्य अस्त के बाद यह साधना संपन्न करनी है। साधना संपन्न करने के लिए आप संभव हो सके तो पुरुष किसी भी रूप में काले वस्त्र का धारण करें और स्त्री लाल रंग की साड़ी धारण करके दक्षिण दिशा की ओर मुख करके बैठें। और पत्नियां मेरी नजर में हमेशा राइट होती है, इसलिए जब आप साधना करें तो आपकी पत्नी आपके राइट में बैठनी चाहिए।
लकड़ी का एक बाजोट ले लें, उस पर सवा मीटर काला कपड़ा बिछाएं, फिर सवा किलो काले उड़द, सवा किलो काले तिल एक बर्तन में रख दें, सवा सौ ग्राम जांबा या सरसों का तेल और नहीं हो तो चमेली का तेल, इन तीनों में से आप कोई भी एक तेल ले लें और उड़द व काले तिल में मिला दीजिए। अब आप दाहिने हाथ में थोड़ा सा जल लें एवं मन ही मन शनि देवता से कामना करेंगे कि हे शनिदेव, मेरे एवं मेरे परिवार द्वारा आपकी साधना संपन्न हो रही है, इसमें किसी भी प्रकार की कोई गलती हो जाए, कोई त्रुटि हो जाए तो मुझे क्षमा करें और ऐसा आशीर्वाद दें कि हमारे जीवन में सुख, समृद्धि और खुशहाली रहे। इसीलिए आज Shani Jayanti के दिन इस शुभ अवसर पर हम ये साधना करने जा रहे हैं। इसका पूरा शुभ परिणाम हमारे पूरे परिवार को मिले, ऐसा कहकर आप हाथ से जल छोड़ दीजिए। अब एक परात ले लें जो थाली से बड़ा हिस्सा होता है। उस परात में शनि प्रतिमा, शनि गुड़िया, शनि रक्षा कवच, इन तीनों को स्थापित कर दें। शनि प्रतिमा पर आप कुमकुम, केसर या अष्टगंध से तिलक करें। फिर पिछली रात्रि में जो काले जो आपने काले घोड़े की नाल और शनि की जो छल्ला था वो मिट्टी के घड़े में डालकर रखा था, उसे घड़े से निकालकर उसी परात में स्थापित कर दें। फिर एक तेल का बाजोट लेकर जो तेल का दीपक बाजोट पर प्रज्वलित करें तथा साधना पूर्ण होने तक दीपक बुझना नहीं चाहिए, इस बात का विशेष ख्याल रखना चाहिए। इसके पश्चात इस मंत्र का जो मैं बताने जा रहा हूं उसे जाप करते हुए काले उड़द और काले तिल को थोड़ा थोड़ा सभी सामग्री पर चढ़ाते जाएं और मंत्र जाप शनि माला से करें तो सबसे बढ़िया। मंत्र नोट करें। ओम श्रीम शनि देवाय नमो नमः, ओम श्रीम शनि देवाय शांति भवः, ओम श्रीम शनि देवाय शुभम फलः, ओम श्रीम शनि देवाय फलः प्राप्ति फलः। इन चारों मंत्रों का क्रम से उच्चारण करना, पहले, दूसरे, तीसरे, चौथा चौथा। साधना पूर्ण होने के बाद एक और मंत्र का जाप आपको तीन बाला जाप करनी है। मंत्र है ओम प्राम प्रीम प्रोम सह शनिश्चराय नमः। मंत्र जाप पूर्ण हो जाने के पश्चात सारी सामग्री को यथास्थिति रहने दें तथा अगले दिन यानी सोलह मई को शनि गुड़िया को घर के मुख्य द्वार पर टांग दें, जिससे आपकी बुरी क्रियाएं, बुरी नजर से आप बच पाएंगे। साथ साथ घर में व्याप्त नेगेटिव रेंज जो ऊर्जाएं हैं उसका शमन होगा। शनि रक्षा कवच को गले में कोई भी व्यक्ति जिसको शनि की ढैया या साढ़े साती चल रही है उसको धारण करवा दें। माला को घर के पूजन स्थान में रख दें। शनि छल्ले को मध्यमा अंगुली में धारण कर लें। काले घोड़े की नाल को घर के बाहर यू आकार में लगा दीजिए और अंदर की ओर स्थापित नहीं करें, बाहर की ओर करें तो सबसे बढ़िया, बाहर पॉसिबल नहीं है तो अंदर करें। और शनि प्रतिमा को तेल, शनि प्रतिमा और तेल वो घड़े में डालकर घड़े को सारी सामग्री उसमें बाकी बची हुई डाल दें और काले कपड़े को सभी सामग्री के साथ बांधकर shani mandir या डकौत को दान देना चाहिए, नहीं हो तो जमीन में गाड़ देना चाहिए। तथा अपनी सामर्थ्य के अनुसार शनि से संबंधित वस्तुएं जैसे काले तिल, उड़द, लोहा या स्टील के बर्तन, तिल का <clears throat> तिल, तेल, काला ऊनी वस्त्र, चमड़े के जूते, छाता दान करना चाहिए और कुछ दक्षिणा जरूर देनी चाहिए। ऐसा करने से ईश्वर जरूर आपकी मदद करेंगे और shani dev का आशीर्वाद आप पर होगा और किसी भी प्रकार का तंत्र प्रयोग shaniki dhaiya का प्रभाव खत्म हो जाएगा। यह साधना पूर्ण हो जाने के पश्चात आपको जिस दिन भी समय मिलता है उस दिन सूर्य उदय से पूर्व और या सूर्यास्त के बाद shani mantra का जाप निरंतर करते रहें। तो आप सभी को shani jayanti की बहुत बहुत शुभकामनाएं, प्यार भरा नमस्कार और आशीर्वाद के साथ साथ ये कामना करता हूं कि shani dev आप पर कोई कुदृष्टि और वक्र दृष्टि नहीं रखेंगे, सिर्फ आप पर आशीर्वाद रखेंगे। आप शनि से डरिए मत, भयभीत ना हो और कोई भी समस्या हो आप हमें जोधपुर कार्यालय में संपर्क कर सकते हैं। आप हमारे बाकी वीडियोस को यूट्यूब पर जाकर देख सकते हैं ताकि आपको बाकी जानकारी सही समय पर मिल सके। आज के लिए बस इतना ही। मुझे अपनी वाणी को यहीं विराम देने के लिए इजाजत दीजिए। नमस्कार।
Gurudev Suresh Shrimali ji से यू एस ए में मिलने के लिए संपर्क करें thirty first May New York, first and second June New Jersey, third June Richmond Virginia, fourth June Los Angeles. For appointment please call three four seven six three three seven five one one. Gurudev Suresh Shrimali ji से यू के और यूरोप में मिलने के लिए संपर्क करें eighth, ninth and twenty third June London, tenth June Birmingham, eleventh June Leicester. For appointment please call O seven eight six five zero nine four two seven six. Nineteenth June Vienna Austria, seventeenth June Frankfurt Germany, eighteenth June Brussels Belgium, nineteenth June Amsterdam Netherlands. For appointment please call one seven six two four seven seven two five two two.